नमस्कार, स्वागत है आपका इस YouTube channel gkwithrk में। जैसा कि आप सबों को पता है, अभी लॉकडाउन का समय चल रहा है और लॉकडाउन होने के वजह से जितने भी बेरोज़गार लोग जो हैं वो सब घर में बैठे हुए हैं और इनको किसी तरह की कोई काम नहीं मिल पा रही है। तो इसी बात को लेकर के झारखंड सरकार ने एक बहुत ही बढ़िया भी स्कीम निकाला है। इन्होंने क्या किया है कि भी गाँव के लिए रोज़गार उत्पन्न करने के लिए जो है उन्होंने तीन योजनाएँ जो है सो शुरू किया है, जिसमें आप यहाँ पे देख पा रहे हैं योजना नंबर एक जो है खेल विकास योजना, जिसमें विद्यार्थी एवं युवा वर्ग को इसमें फ़ायदा होगा। और उसी तरह से सेकेंड नंबर में है बिरसा हरित ग्राम योजना, जिसमें बुजुर्गों को वरीयता दी जाएगी। और तीसरा में है जल समृद्धि योजना, जिसमें प्रवासी मजदूर एवं सभी वर्ग के लोग इसमें काम कर सकेंगे। तो हम आपको बताने वाले हैं इस तीनों योजनाओं के बारे में कि इनमें कैसे विद्यार्थी और युवा को वर्ग को फ़ायदा होगा, चाहे अन्य लोगों को इसमें कैसे फ़ायदा होगा, इसमें क्या होने वाला है। तो आप बने रहिए हमारे वीडियो के साथ शुरू से अंत तक। और यदि आपने हमारे चैनल को भी subscribe नहीं किया है तो subscribe कर लीजिए, मैं इस तरह का न्यूज लाते रहता हूँ। तो चलिए हम शुरू करते हैं इस योजना के बारे में, आपको बताते हैं डिटेल में, वीडियो के साथ आप बने रहें। तो देखिए, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, अभी हेमंत सोरेन ने पत्रकारों से बात करते हुए कहा है, जिसमें ऐलान किया है कि 25 करोड़ काम के दिन का होगा इंतजाम, मजदूरों के लिए बीस हज़ार करोड़ रुपए की आवंटन जो है सो किया जाएगा, जिससे क्या होगा कि गाँवों में रोजगार के लिए तीन नई योजनाएँ शुरू की गई है। जिस योजनाओं के बारे में हम बात कर रहे थे, ये वही तीन योजनाएँ हैं। तो चलिए इसमें क्या लिखा है हम आपको डिटेल से पढ़ के सुना देते हैं इसमें, ताकि आप सबों को इसका फ़ायदा हो सके। तो देखिए यहाँ पे देख पा रहे हैं, जैसे रांची विशेष संवाददाता में लिखा गया है कि सूबे में मजदूरों को काम के लिए सोमवार को तीन नई योजनाएँ शुरू करने का ऐलान किया गया। इन योजनाओं के माध्यम से राज्य में लौट रहे छः लाख मजदूरों को भी रोजगार उपलब्ध होगा। ये है ग्रामीण विकास विभाग के अंतर्गत बिरसा हरित ग्राम योजना, नीलांबर पीताम्बर जल समृद्धि योजना और वीर शहीद पोटो हो खेल विकास योजना। तो ये तीन योजना इन्होंने पारित किया है, जिसमें आगे लिखा गया है कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने प्रोजेक्ट भवन में आयोजित कार्यक्रम में कहा कि इन योजनाओं की मद से करीब 25 करोड़ मानव कार्य दिवस का इंतजाम होगा, यानी कि जितने भी लोग बेरोजगार हैं उनको कुछ न कुछ काम दिया जाएगा। अगले पाँच वर्षों में लाखों मजदूरों के खाते में बीस हज़ार करोड़ रुपया का भुगतान होगा। जो लोग बैठ गए हैं उनके खाते में बीस हज़ार करोड़ रुपये का भुगतान किया जाएगा सभी मजदूरों के खाते में। उन्होंने आगे क्या बताया कि मुख्यमंत्री ने कहा कि कोरोना की चुनौती के बीच सीमित संसाधनों से स्वास्थ्य सेवा, मजदूरों की घर वापसी और रोजगार उपलब्ध कराया जा रहा है। तो जैसा कि आप सबों को पता है कि जितने भी लोग जो बाहर बैठे थे, हर किसी का जो है सो काम बंद हो गया, अभी खाने के लिए यहाँ पे दिक्कत हो रहा है। उसके आगे इसमें आप यहाँ पे देखिए क्या लिखा है कि मुख्यमंत्री ने कहा कि बिरसा हरित ग्राम योजना के तहत फलदार पौधे लगाए जाएंगे। इनके तहत मिलने वाले रोजगार में यहाँ पे देखिए बुजुर्गों और विधवा महिलाओं को प्राथमिकता दी जाएगी। तो यहाँ पे देखिए क्या किया इन्होंने, क्या करेंगे कि जो है सो फलदार के जो है सो पौधे लगाएंगे और इनमें उनको वरीयता दी जाएगी, जो लोग बुजुर्ग हैं या विधवा हैं उनको इसमें प्राथमिकता दी जाएगी। योजना के तहत देखिए सरकार सड़क किनारे सरकारी भूमि, व्यक्तिगत या गैर मजरूआ जमीन पर फलदार पौधा लगाएगी। इन पौधों की देखभाल की जिम्मेवारी ग्रामीणों की होगी। पौधे पौधों का पट्टा दिया जाएगा उन्हें, जिससे वे फलों से आमदनी कर सके। तीन वर्ष बाद हर परिवार को पचास हज़ार का वार्षिक आमदनी होने की उम्मीद है। यानी कि आपको पट्टा दिया जाएगा जिसमें और पैसा भी दिया जाएगा कि आप फलदार वृक्ष को लगा सकें और इसकी निगरानी का जो जिम्मेवारी दी जाएगी वो ग्रामीणों को दी जाएगी, जिससे सालाना इनकम पचास हज़ार तक हो सकता है। आगे देखिए यहाँ पे जो दूसरा स्कीम इनका है वो क्या है, नौकरी में खेल कोटा। आगे उन्होंने लिखा है कि मुख्यमंत्री ने कहा कि वीर शहीद पोटो हो खेल विकास योजना के तहत हर पंचायत में खेल मैदान तैयार होगा। इसके तहत सरकार खिलाड़ियों की प्रतिभा निखारेगी। राज्य में खेल कोटा से आरक्षण के माध्यम से नौकरी का प्रावधान किया जाएगा। योजना का नाम वीर शहीद पोटो हो करने के उद्देश्य वर्तमान में होने वाली पीढ़ी को वीर शहीद जो है सो वीरता से अवगत कराना भी इसका मुख्य उद्देश्य था। आगे यहाँ पे देखिए भूमिगत जल संघर्ष संवर्धन जरूरी है, तो इसीलिए इन्होंने क्या निकाला है कि जल समृद्धि योजना भी निकाला है। तो चलिए आपको हम यहाँ यहाँ से थोड़ा सा और डिटेल में बता देते हैं कि सभी पंचायतों सहित राज्य भर में पाँच हज़ार खेल का मैदान का निर्माण जो है सो इसमें किया जाएगा, जिसमें युवक एवं युवतियों के लिए खेल सामग्री की व्यवस्था की जाएगी और प्रखंड एवं जिला स्तर पर सुसज्जित प्रशिक्षण केंद्रों का संचालन भी किया जाएगा। खिलाड़ियों के लिए सरकारी नौकरी में विशेष आरक्षण एवं मन, मनरेगा के तहत एक करोड़ मानव दिवस का सृजन भी किया जाएगा, जिसमें देखिए खेल विकास योजना के तहत इस बात को लिखा गया था। अगला पे यहाँ पे देखिए कि जल समृद्धि योजना में क्या लिखा गया है, तो जल संरक्षण के विभिन्न अवसंरचनाओं का निर्माण किया जाएगा। राज्य की वार्षिक जल संरक्षण क्षमता में पाँच लाख करोड़ लीटर की वृद्धि होगा। मनरेगा के तहत दस करोड़ मानव दिवस का सृजन एवं पाँच लाख एकड़ बंजर भूमि का संवर्धन भी इसमें किया जाएगा। आगे देखिए इन्होंने लिखा है कि बिरसा हरित ग्राम योजना के तहत पाँच लाख परिवारों को सौ सौ फलदार पौधे का पट्टा, पाँच करोड़ पौधों का रोपण किया जाएगा। प्रखंड एवं जिला स्तर पर प्रसंस्करण इकाई की स्थापना, उत्पाद को सुगम रूप से बाजार उपलब्ध कराने के लिए व्यवस्था और प्रत्येक परिवार को पचास हज़ार रुपये की निश्चित वार्षिक आमदनी मनरेगा के तहत पच्चीस करोड़ मानव दिवस का सृजन। तो दोस्तों ये था बहुत ज़्यादा ज़रूरी जानकारी। तो जो लोग बाहर से आके घर में बैठ रहे हैं वो भी ज़्यादा घबराए नहीं, सरकार ने यदि स्कीम निकाला है तो ये बहुत जल्दी धरती पे दिखेगी और आप भी तैयार रहें इस तरह का काम करने के लिए, ताकि लोगों को बाहर भी ना जाना पड़े और यहाँ पे रोज़गार सुविधा हो जाए। तो चलिए आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें ज़रूर बताइएगा कमेंट करके। किसी तरह की किसी तरह की यदि कन्फ्यूजन है तो हमें कमेंट भी कर सकते हैं। Thank you.